Good morning friends, welcome to today's lecture of air handling unit. आज के इस लेक्चर में बेसिकली हम ये बात करेंगे कि Air handling unit क्या होती है, ये किस तरीके से काम करती है, इसके कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं, हर एक पार्ट का क्या रोल रहता है and various other things. So before starting today's lecture, अगर आपको मेरे लेक्चर्स अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जितना ज़्यादा पॉसिबल है उतना ज़्यादा वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड से शेयर कीजिए। स्टार्टिंग विद टुडेज लेक्चर, सबसे पहले हमारे लिए ये जानना ज़रूरी है कि एक Air handling unit जो होती है उसका काम क्या होता है। तो याद रखिएगा कि Air handling unit का बेसिक काम ये रहता है कि जिस भी जगह पे हम काम कर रहे हैं, लाइक जो भी हमारे ऑफिसेज हैं या फिर जो भी हमारे पाउडर प्रोसेसिंग एरियाज़ हैं, उसमें जो एयर की क्वालिटी है वो प्रॉपर तरीके से मेंटेन होनी चाहिए, ताकि वहाँ पे जो काम करने वाले लोग हैं उनको किसी भी तरीके की प्रॉब्लम ना हो। Because अगर एयर की क्वालिटी प्रॉपर नहीं रहेगी तो वहाँ पे आपको सफोकेशन होने के चांसेस रहते हैं, आप कंफर्टेबल नहीं फील करेंगे। अगर आप नॉर्मल कंडीशंस की बात करते हैं तो एक जगह जहाँ पे हमें काम करना है वहाँ का टेम्परेचर हम नियर अबाउट 24 टू 25 डिग्री और जो रिलेटिव ह्यूमिडिटी रहती है वो 50% के आसपास में रखते हैं। तो याद रखिएगा AHU का काम रहता है to recondition and circulate the air as a part of heating, ventilation and air conditioning system. ये एयर कंडीशनिंग सिस्टम का बेसिकली एक पार्ट होता है AHU। Basic function of AHU is to take outside air, recondition it and supply it to the building. Third one is ये एयर को रिकंडीशन करता है विद द हेल्प ऑफ आपका हीटिंग कॉइल्स हो गया या फिर कूलिंग कॉइल्स हो गया, उनकी हेल्प से। अगर आप इसका बेसिक डायग्राम देखेंगे तो ये देखने में इस तरीके का इसका बेसिक डायग्राम रहता है। ये जस्ट यहाँ पे एक डायग्राम में दिखाया गया है, बट आगे की स्लाइड में मैं आपको काफ़ी ज़्यादा डिटेल में बताऊंगा। So moving to next slide, ये देखिए, अगर आप एक प्रॉपर सेटअप देखेंगे तो AHU का सेटअप इस तरीके से रहता है। मान लीजिए ये एक रूम है जहाँ पे आपको प्रॉपर कंडीशंस मेंटेन करनी है वर्किंग के लिए। यहाँ पे प्रॉपर कंडीशंस टेम्परेचर 24 डिग्री एंड ह्यूमिडिटी 50 डिग्री। अब यहाँ के इसके अंदर जो भी एयर प्रेजेंट है उस एयर को, ये आपकी रिटर्न डक्ट है, गौर से समझिएगा, ये आपकी रिटर्न डक्ट है, इस रिटर्न डक्ट से इस तरफ मूव किया जाता है। ये आपका फैन लगा हुआ है, ये फैन जब आपका चलता है तो एक निगेटिव ड्राफ्ट क्रिएट करता है, जिसकी वजह से इस रूम की एयर इस तरफ मूव करती है। ये इस जोन में एक निगेटिव ड्राफ्ट क्रिएट करेगा और ऊपर की तरफ इसका डिस्चार्ज होता है। अब जैसे ही इसने एक निगेटिव ड्राफ्ट क्रिएट किया तो इस रूम के अंदर प्रेजेंट जो भी एयर है ये एयर इस तरीके से मूव करेगी। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो ये एक एग्जॉस्ट डक्ट दिया हुआ है। याद रखिएगा कि मान लीजिए इस रूम की सारी की सारी एयर मैं इसके अंदर ही सर्कुलेट करता रहता हूँ, तो उसके अंदर जो भी पॉल्यूटेंट आपके मान लीजिए कि आप वहाँ पे कोई सॉल्वेंट आप हैंडल कर रहे हैं तो उसकी जो स्मेल है वो सारी की सारी चीज़ें आपका रूम में ट्रैप रहेंगी। मीन्स अगर आप सेम एयर सर्कुलेट करते रहेंगे तो एयर की जो क्वालिटी है वो आपकी एनहेंस नहीं होगी, वो आपकी डिक्रीज होती रहेगी। इसीलिए जो रिटर्न डक्ट है इसमें से कुछ पार्ट एयर का ये हम एग्जॉस्ट करते हैं। यहाँ पे आप देखिए एक डैम्पर लगा हुआ है, इस डैम्पर की हेल्प से हम रिटर्न जो भी हमने इस रूम से खींचा उसका कुछ पार्ट हमने एग्जॉस्ट कर दिया, और जितना पार्ट हमने एग्जॉस्ट किया है उतना ही पार्ट आप ये देखिए यहाँ पे एक फ्रेश एयर लगा हुआ है, फ्रेश एयर का डक्ट है ये एक, आप इसको मेन चैम्बर मान लीजिए। यहाँ पे जितना भी रिटर्न एयर आ रहा था इस रूम से हमने जितना रिटर्न एयर लिया उसमें से जितना हमने एग्जॉस्ट किया उतना ही हम यहाँ से फ्रेश एयर मेकअप करते हैं। अब आप देखिए फ्रेश एयर की लाइन में भी एक डैम्फर लगा हुआ है एंड एक प्री फिल्टर लगा हुआ है। अब यहाँ पे प्री फिल्टर का काम बेसिकली ये रहता है कि जितने भी मेजर डस्ट पार्टिकल्स बाहर से आ रहे हैं ये उन सारे के सारे डस्ट पार्टिकल्स को रोक देगा। मीन्स मेजर जितनी भी आपकी अनवांटेड चीज़ें प्रेजेंट हैं ये उन सारे के सारे अनवांटेड चीज़ों को ये फिल्टर रोक देता है। आफ्टर that ये डैम्फर लगा हुआ है, डैम्फर एयर के फ्लो को आपका कंट्रोल करता है, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया। अब ये आपका AHU का चैम्बर हो गया है। यहाँ से आपका रिटर्न एयर का कुछ परसेंटेज आया, मान लीजिए 80% आपकी रिटर्न एयर आ रही है और 20% आप उसका फ्रेश एयर मेकअप कर रहे हैं। तो ये जो जोन है, ये जो जोन है यहाँ पे रिटर्न एयर और फ्रेश एयर आपस में मिक्स हो गए। आफ्टर that ये आगे आप देखेंगे ये पहला वाला जो मैंने ग्रीन लाइन से दिखाया है ये आपका एक HEPA filter लगा हुआ है। अब याद रखिएगा कि HEPA filter काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, बिकॉज ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट तरीके का फिल्टर होता है। इस फिल्टर का बेसिकली प्रॉपर्टी ये रहता है कि ये 0.3 माइक्रोन से नीचे के पार्टिकल्स को ही अपने से अपने थ्रू प्रेजेंट होने देता है। उससे बड़े साइज के ये सारे के सारे पार्टिकल्स को ये वाला फिल्टर HEPA filter ये अपने में रोक लेता है। इवन ये किसी भी तरीके के बैक्टीरिया को अपने से प्रेजेंट नहीं होने देता है। ये मैक्सिमम वायरसेस को भी रोक लेता है। इवन कुछ वायरस इससे पास भी हो जाते हैं, बाकी बैक्टीरियाज को पास नहीं होने देता है। याद रखिएगा HEPA filter का फुल फॉर्म होता है high efficiency particulate air filter. इसको इसीलिए यूज करते हैं क्योंकि ये 0.3 माइक्रोन से नीचे के पार्टिकल्स को ही अपने थ्रू पास होने देता है। आफ्टर दैट आप देखेंगे कि एयर इस फिल्टर से पास हो गई, देन ये Cooling coil में जाती है। अब ये Cooling coil का काम ये रहता है कि जितना भी आपको टेम्परेचर मेंटेन करना है उसके हिसाब से ये एयर को ठंडा करता है। अब इस Cooling coil में यूटिलिटी आपका चिल्ड वाटर भी फ्लो कर सकती है या फिर डायरेक्ट रेफ्रिजरेंट भी आपका फ्लो कर सकता है। अब इसका काम रहता है आपके एयर के टेम्परेचर को मेंटेन करना। अब आपकी कंडीशंस के हिसाब से यहाँ पे आप एक सेट पॉइंट देते हैं, उसके हिसाब से इसका टेम्परेचर मेंटेन होता है। आफ्टर दैट आपका एक हीटिंग कॉइल लगा हुआ है। हीटिंग कॉइल का काम ये रहता है कि एयर की ह्यूमिडिटी को कंट्रोल करना। जो एयर Cooling coil के थ्रू आगे जा रही है उसमें कितनी ह्यूमिडिटी है, ये एज अ डीह्यूमिडिफायर काम करता है आपका हीटिंग कॉइल। इसके टेम्परेचर को आप एक हॉट वाटर सिस्टम से कनेक्ट करके इसका टेम्परेचर आप कंट्रोल कर सकते हैं और डिपेंडिंग अपॉन आपको कितना एयर को ह्यूमिडिफाई करना है उसके हिसाब से इसका टेम्परेचर बेसिकली मेंटेन किया जाता है। अब यहाँ से जो भी एयर आ गई इन तीनों के थ्रू, उसका आपका टेम्परेचर भी मेंटेन आपने कर दिया है और उसका आपने ह्यूमिडिटी भी मेंटेन कर दिया है। देन ये एयर आपकी इस फैन को के पास में आती है, ये फैन इसको सक करता है और आगे की तरफ मूव करवाता है। अब आप देखेंगे तो इस फैन में अगेन एक डैम्फर लगा हुआ है, ये फ्लो को अगेन कंट्रोल करता है। देन ये आपका एयर का इनलेट डक्ट है, ये देखिए यहाँ से इनलेट डक्ट से दोबारा रूम में एयर एंटर कर रही है। रूम में एयर एंटर करने से पहले हमने अगेन एक HEPA filter लगा रखा है ताकि अगर कुछ भी उसमें थोड़ा बहुत भी पार्टिकल्स प्रेजेंट हो तो वो भी आपके रिमूव हो जाए। After that again damper air के फ्लो को कंट्रोल करने के लिए। तो याद रखिएगा कि AHU सिस्टम का काम ये है कि जिस भी रूम में या फिर आपके पाउडर प्रोसेसिंग एरिया में वो एयर सप्लाई कर रहा है, वो एयर सप्लाई बिल्कुल फ्रेश होनी, फ्रेश एयर जैसी होनी चाहिए और दूसरा उसकी रिलेटिव ह्यूमिडिटी और टेम्परेचर आपका मेंटेन होना चाहिए। तो होप आपको AHU की पूरी की पूरी वर्किंग बिल्कुल क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं AHU की पार्ट्स की। तो इसमें सबसे पहला पार्ट होता है हाउसिंग, जैसा कि मैंने आपको पिछले डायग्राम में दिखाया था। एक मेटल बॉक्स बना हुआ रहता है जिसमें आपके inlet, outlet ducts, exhaust ducts सारे आपके कनेक्ट रहते हैं। सेकंड आपके फिल्टर्स होते हैं, जैसा कि मैं लास्ट डायग्राम में आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। फिल्टर्स मेरे डिफरेंट तरीके के रहते हैं, HEPA filters होते हैं, बैग फिल्टर्स होते हैं, पैनल फिल्टर्स होते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक फिल्टर्स रहते हैं। अगर आपको मीन्स कुछ चार्ज पार्टिकल्स प्रिसिपिटेट करवाने हैं तो कार्बन फिल्टर्स भी आप यूज़ करते हैं। इन फिल्टर्स का जो सिलेक्शन होता है ये बेसिकली डिपेंड करता है कि आप AHU सिस्टम को किस जगह पे यूज़ कर रहे हैं, उसके हिसाब से इसका सिलेक्शन किया जाता है। नेक्स्ट आपके फैंस रहते हैं। फैंस का सिलेक्शन बेसिकली रहता है कि आपको कितनी एयर को सर्कुलेट करना है। मिक्सिंग बॉक्स, मिक्सिंग बॉक्स ये आपका वो बॉक्स होता है जहाँ पे आउटसाइड एयर और रिटर्न एयर आपकी एक दूसरे के साथ में मिक्स होती है। Cooling coil, जैसा कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ, Cooling coil का काम ये रहता है कि ये आपके जो भी एयर आपकी आ रही है उसको सफिशिएंट टेम्परेचर प्रोवाइड करती है। देन आपका ये ह्यूमिडिफायर्स रहते हैं जो आपके हॉट एयर विंटर के सीज़न में आपका जो आपकी ये कॉयल लगी रहती है, आपका हीटिंग कॉयल, उसकी हेल्प से जो ह्यूमिडिटी रहती है वो मेंटेन करती है। ये भी मैं आपको पहले ही क्लियर कर चुका हूँ। सो होप आपको AHU और इसके पार्ट्स बिल्कुल क्लियर हो गए होंगे। So that's all for today's lecture. Next lecture में बेसिकली हम बात करेंगे कि HEPA filter क्या होता है, उसकी क्या यूनिक प्रॉपर्टीज रहती हैं and various other things. So till then, good bye, have a nice day.